Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज हम आपको back neck blouse design दिखाने वाले हैं। तो ये हमने चौदह इंच लिया है और हमने इसकी चेस्ट लिया है सवा आठ इंच, तैंतीस इंच है हमारा। तो यहाँ से हमें पाँच इंच लेना है, ढाई इंच हमें गले का नाप लेना है और यहाँ से हमें छः इंच लेना है। अब हमें गले का निशान लगाना है। यहाँ पे दस इंच हमें गला लेना है। अब हमें इसको इस तरह से सीधा कर लेना है। अब हमें इस तरह का इसमें शेप देना है, इस तरह का। तो हमें इस तरह पलट के इस निशान को इधर मिला लेना है। अब हमें इसको अच्छे से निशान लगा लेना है इस तरह से। तो फ्रेंड्स, हमें इस तरह से एक इंच एक इंच इधर की ओर लाना है इस तरह से। अब हमें एक एक इंच का मार्कर लगाना है इस तरह से। अब हमें इसको यहाँ से कट कर लेना है। इस तरह से पलटते हुए हमें इसको cutting कर लेना है। तो ये हमने cutting कर लिया है। अब जो हमने ये निशान लगाया था, हमें इसको भी cutting कर लेना है इस तरह से। तो देखिए, हमने इस तरह का शेप बना लिया है। अब हमें इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है। तो ये हमने सिलाई लगा दी है। अब मेन फैब्रिक को cutting कर लिया है हमने। अब हमें नीचे से सिलाई लगानी है आधा आधा इंच पे। इस तरह से हमें सिलाई लगा देनी है।
अब हमें इसमें कट्स लगा लेने हैं। तो ये हमने कट्स लगा लिए। अब हमें इसको सीधा कर लेना है। तो ये हमने सीधा कर लिया है। अब हमें इसको साइड में सिलाई लगा देनी है इस तरह से चारों तरफ। इस साइड में भी सिलाई लगा देनी है। इस तरह से हमें सिलाई लगा देनी है। अब हमें एक्स्ट्रा कपड़े को cutting कर लेना है। इस तरह से हमें सारे कपड़े को cutting कर लेना है, एक्स्ट्रा कपड़े को। तो देखिए, अब हमें ये पट्टी लेनी है। तो ये हमने चार इंच चौड़ी ली है। अब हमें दो इंच चौड़ी इसमें से cutting कर लेनी है बीच में से, तो दो, हमारी दो इंच हो जाएगी। अब हम cutting कर लेते हैं इस तरह से। अब हमें इसको इस तरह पलट के सिल देना है। तो देखिए, हमने ये दोनों पे सिलाई लगा ली है। अब हमें इसको सीधा कर लेना है सुई या पिन की मदद से। ये हमने इस पे प्रेस कर लिया है। अब जो हमने एक्स्ट्रा कपड़ा निकाला था, एक्स्ट्रा cutting की थी, हमें उसकी पेपर पे cutting कर लेनी है। आधा आधा इंच हमें एक्स्ट्रा लेना है और नीचे से हमें इसको एक इंच एक्स्ट्रा लेना है। तो देखिए, हमें इस पे इस तरह से छोटे छोटे पीस cutting कर लेने हैं इसके। तो हमने सारे पीस cutting कर लिए हैं। अब हमें इस पे सिलाई लगानी है। तो हमें इस तरह से एक एक करके इस पे सिलाई लगानी है। इस तरह से हमें सारे में सिलाई लगा देनी है। तो फ्रेंड्स देखिए, ये हमने इस पे एक साइड सिलाई लगा ली है। अब हम दूसरी साइड भी इसमें सिलाई लगाएंगे इस तरह से सेट करते हुए।
तो देखिए ये हमने इस साइड भी सिलाई लगा ली है। अब हमें एक्स्ट्रा कपड़े को इसको cutting कर लिया है। अब हमें इसको ब्लाउज में अटैच करना है। पहले हमें इसकी जो हमने साड़ी ली है उसकी पाइपिंग निकालेंगे। ये हमने साड़ी का टुकड़ा लिया है, तो हमें इसकी पाइपिंग बनानी है। तो हमें इसके ऊपर इस तरह से अटैच करनी है। इस तरह से हमें सिलाई लगाते हुए पाइपिंग लगानी है। तो फ्रेंड्स, अभी तक आपने मेरे video को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देखिए हमें इस तरह से पाइपिंग लगाना है। अब हमें एक्स्ट्रा पाइपिंग, एक्स्ट्रा कपड़े को cutting कर लेना है इस तरह से। अब हमें इसमें छोटे-छोटे कट्स लगा देने हैं। अब हमें इस तरह से पाइपिंग को पलटते हुए और इस पे सिलाई लगानी है। तो ये हमने इस पे पाइपिंग अटैच कर ली है। अब हमें इसको एक्स्ट्रा पाइपिंग को cutting कर लेंगे। अब हमें इसको ब्लाउज में सेट करना है। इस तरह से हमें अच्छी तरह से सेट करके और ऊपर से सिलाई लगानी है। इस तरह से हमें सिलाई लगा देनी है। अब हमें इस साइड में भी सिलाई लगा लेनी है। इस तरह से। अब हमें एक और सिलाई लगानी है इसके ऊपर से। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हमें इसको कागज़ को निकाल लेना है, पेपर को।
तो देखिए, अब हमें सुई धागा लेना है। सुई धागे से हमें इसमें इस तरह से डिज़ाइन बनाना है। इस तरह से इसमें सारे में इस तरह से डिज़ाइन बना लेना है। तो फ्रेंड्स, कमेंट में बताना कि आपको डिज़ाइन कैसा लगा। इस तरह से हमें डिज़ाइन बना लेना है। तो देखिए, ये हमने दो इंच चौड़ी पट्टी ली है। अब हमें इसको फोल्ड करके सिलाई लगानी है। तो देखिए, ये हमने इस तरह से फ्रिल बना ली है। अब हमें इसको गले पे अटैच करना है। तो फ्रेंड्स, ये हमने फोल्ड करके उस पर सिलाई की है। सिलाई करके उसको पलटना है, पलट के उस पर प्रेस मार लेना है, फिर इसमें चुन्नट डाल देने हैं। तो इस तरह से हमने अब हमें इस तरह से इसको अटैच कर देना है। यहाँ से हमें कट कर लेना है एक्स्ट्रा पाइप इनको, सॉरी फ्रिल को। अब हमें इसको फोल्ड करके यहाँ पे सिलाई लगा देनी है इस तरह से। अब हमें इसमें पीछे प्लेट्स डा, डालने हैं चुन्नट। इस तरह से हमें दोनों साइड में टक्स बना लेने हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, तो ये हमने डोरी ली है और जो हमने इसमें लटकन बना रखी है, तो आप इसकी वीडियो मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो हमें इसमें डोरी अटैच कर लेना है इस तरह से। तो फ्रेंड्स देखिए कैसा लगा आपको मेरे ब्लाउज़ का डिज़ाइन। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए और हम इसी तरह आपके लिए और भी अनेक वीडियो लाते रहेंगे।